और राज्यों के चुनावी संग्राम आपको बताए आज अपने दूसरे पड़ाव पर पहुँच चुका है बंगाल में आज नंदी ग्राम समीत 30 तो असम में 49 सीटों पर वोटिंग शुरू हो चुकी है बंगाल में दूसरे चरण के चुनाव को बेहद एहम माना चार है और समी के निगाहे नंदी ग्राम पर है जा खुद सुवे की मुख्य मंतरी ममता बैनर जी और उनके पूर्व सहयोगी सुवेंदू के बीच महा जंग हो रही है तो वहीं असम में पांच मंतरी समीत स्पीकर मैदान में है पर आपको बताएं कि बंगाल में आज दूसरे चरण का मतदान हो रहा है कुल 30 सीटों पर हो रहे हैं इस मतदान में सब के निगाहे नंदी ग्राम सीट पर है जहां बीचेपी के सुवेंद्व अधिकारी का मुकाबला बुख्य मंतरी ममता बैनर जी से है कड़ी सुरक्षा इंतजाम के बीचो करी 75 लाग वोटर्स उमीदवारों की भागे का आज फासला करेंगे पूर्वी मिदनापूर पश्चमे मिदनापूर दक्षन 24 परगना साहिद बाकुरा में आज मतदान हो रहा है आपको बताएं दूसरे चैनल की वोटिंग शुरू हो चुकी है और हमारी सेयोगी तनिमा बिस्वास इस वक्त हमारे साथ नंदी ग्राम से लाइफ जुड रही है और ज्यादा अपडेट आपको बताएंगी तनिमा बिस्वास तनिमा सबसे पहले आप से जानना चाहेंगे कि लोगों की तादात कितनी आ रही है सुबह ही हुई अभी वोटिंग कुछ समय पहले ही कुछ घंटे पहले ही शुरू हुई है क्या लग रहा है महाँ पे कितने लोग आ रहे हैं कितना उत्सा है लोगों में पैच्षवेता ये बहुत ही एक एहम फेज है बंगौल इलेक्शन का ये सेकंड ही फेज है बट सेकंड फेज ही सबसे बड़ा कॉंटेस्ट जो है बंगौल इलेक्शन का वही दर्शाता है हम लोग नंदी ग्राम में खड़े हैं जहां पे शुभिंदो अधिकारी वर्जिस ममता बैनर जी ये सबसे बड़ा बैटल है बैटल फील्ड है जिसको हम बोल सकते हैं और हम इस बूत में खड़े हैं जहां पे थोड़ी देर पहले ही बीजेपी के कैंडिट शुभिंदो अधिकारी आके वोट करके चले गए हम अगर आपको थोड़ा सा वहां पे नजारा दिखाए कि यहां पे एकदम पूरा एक गली के अंदर ये पोलिंग बूत है तो बहुत ही नारो पाथ है नारो गलिया है पतली गलिया है जहां से गाड़ी भी आना बहुत मुश्किल है त और वो अंदर आके फिर यहां पे वोट करके चलेगा यहां पे आसपास के जो घर वाले घर में लोग रहते थे सब हम लोगों ने देखा कि वो लोग अपके अपने चत में या विंडोस में खड़े थे शुभिंद अधिकारी का एक मतलब एक ग्लिम्स लेने के लिए बट यहां पे जो अगर हम आपको दिखा पाए यहां पे जो पोलिंग भूत है जहां से शुभिंद अधिकारी का वोट था यहां पे अभी भी बहुत ही अर्ली मॉनिंग है एक ही घंटा हुआ है जब वोटिंग स्टार्ट हुआ है और यहां पे लोग अभी भी आ रहे हैं हम अ तो दादा एक्षाली कोई आपकोट तीखाने भी तौन देखाने लिए भी पूछेंगे लोगों से अधू तर्टते से अधूर एक प्रभ्लम की जिए जुड़ने तुम्हें ने वोट कोते चाहिड पूछेंगे लोगों से कि चाओ तो अम्रा जो एमाने जेही आशु आमरा शिटा जिगेश कपते चाहिए नाथ कि काके बोट खोलबे पड़ जेही आशु काते कि चाओ तरा की कोले नोंदी ग्रामें जनने कि चाओ आपने तरा कि चाओ क्रेशना जेखिए निटेख भी चाओ अपना बड चाहिए। प्रभुत वाले बराग घाटी में सीए का समर्थन करने वालों के लिए एक परिक्षा की तरह है पहले चरण में 47 सीटों पर हुए मतदान में ब्रह्म पुत्र घाटी में CAA विरोधियों का दबदबा था क्योंकि करिब एक साल पहले यहां CAA के विरोध में लहर काफी तेज थी बची हुई जो 89 विधान सबा सीटों में से आज 49 सीटों पर मतदान हो रहा है आपको बता दे कि असम में बीजेपी के नेत्रेतो वाले गडबंदन का सीधा मुकाबला कॉंग्रिस गडबंदन से है और सीधे ले चलेंगे हमारी सही होगी अफरीदा लाइप जोड़ी है हमारे साथ आपको ज्यादा अपडेट देंगी अफरीदा सुबह का समय है वोटिंग शुरू ही हुई है लेकिन आपसे जाना चाहेंगे कि लोगों का मूड मीटर क्या है क्या कुछ इशू लेकर वो आज अपना मतदान करेंगे वोटिंग करेंगे जी श्वेता तो मैं बता दू कि मैं मंगल दोई में हूँ मंगल दोई इस अ कंस्टिट्विंसी यहां का जो समस्ती है मैं काफी लोगों से बात कर रहे थी और मैं अभी भी बात करूंगी पूछने के लिए कि लोगों में क्या उनका क्या इशूज है क्या वो फील कर रहे है आज जो वोट देने आ रहे है पांच साल बाद ये मौका उनको मिलता है मैं एक बात और भी बता दू आपको कि यहां पर एक मिक्स्ट पॉपिलेशन है कोई बंगला भाशी है तो कोई हिंदी भाशी है तो कोई आसमीज भाशी है और यही चीज आसम में बहुत इंट्रिस्टिंग है कि हर एक कंस्टिट्विंसी की जो डेमोग्राफी है वो एक कॉक्टेल की तरह है काफी अलग-अलग ट्राइब्स जनजाती के लोग होते हैं और कम्यूनिटी पॉलिटिक्स जिसे कहते हैं वो हावी है यहां पर कास्ट सब्सक्राइब्स नहीं कम्यूनिटी पॉलिटिक्स तो मेरे साथ कुछ लोग है उनसे पूछेंगे यह बंगला भाशी है आप बेशक बंगला में जवाब दीजे मैं आपको हिंदी में पूछती हूं तो आप लोग क्या हर बार आते हैं वोट देने आता केया ध्यक्त करी एर देने के बंगला में पूछती है आते हैं जगले में पूछती・・・ चैस जवा नहीं कि नगर मारतालप सहित है। तो मयान हें अन्टा देने एक जगलें आप देने का जह बंगले कह ने अड़र इस इता है, विल्क फेड़े आछाल, अविल्क पार्चिटिक्ट हो पार्चिज एल्देक्ट डिल्टर एंगे इन यंगर जोर्चिन एमिटेशने इन अडर भी आट लूगे के और था और यहां लोगी आखा सेखार्टे सि के लुगा से आट, इंगे लोगेहां उन् यहां पे जो है बानपनी का समयस्या है यह फ्लud problem बानपनी हमस्या है Most people here they are either they run small business or they are farmers they are carpenters there is one gentleman I was talking to who runs a salon, okay, let me try and figure out, here he is, yes, so let me, let me figure out what they are thinking, आप, आप सलों चलाते हैं, आप सलों चलाते हैं, आप का कारपिंटरी बिजनेस है, stationery, stationery business है, sorry, हाँ, आप बताएं कि यहां का क्या माहॉल है, मंगल दोई में कैसा है, माहॉल, हाँ, आप लोग जो आए हैं, वोट देने, क्या सोच के आए हैं, किस तरह का नेता चुनने आए हैं, आप किसको वोट देने, वो नहीं बोलना है, आप सिर्फ बोलिये कि आपका इश्यू क्या है, लोगों के यहां के समस्या क्या है, आप क्या कहेंगे? आप सुन सकते हैं कि काफी लोग जो स्कीम्स हैं उनसे बेनिफिट हुए हैं, तो यह एक बड़ा इश्यू है कि बेनिफिशिरी पॉलिटिक्स, यहां पे कम से कम अभी जो मैंने सुना, लोग काफी उस चीज से खुश है और यहां के डिवेलप्मेंट से जो रोड्स बने हैं, ब्रिजज बने हैं, उस चीज से खुश है, लेकिन यहां पे भी फ्लाड का समिस्या जो है, फ्लाड का प्रॉब्लम जो है, वो काफी बड़ा प्रॉब्लम है, और इसी तरह से ऐसे तेरा दूसरे तेरा दिस्ट्रिक्स में आज वोटिंग हो रहा है, थर्टी नाइन कंस्टिटुएंसीज बने हैं, फ्लाड का समिस्ट्रिक्स में आज वोटिंग करेंगे, उसके अलावा माइनॉरिटी के डॉमिनेटिट सीट्स भी है, जैसे होजाई डिस्ट्रिक्ट है, नौगाउं डिस्ट्रिक्ट है, तो ये एक बड़ा इंट्रिस्टिंग फेज है उसे साब से, क्योंकि फर्स्ट फेज में कहा जाता था कि रूलिंग पार्टी का ज़्यादा दबदबा है, थर्ड फेज में कहा जा रहा है कि उपोजिशन अलाइन्स जो है, कॉंग्रिस लेड अलाइन्स जिसको महा जोट कहते है, उनका ज्यादा वो रहेगा, लेकिन ये जो मिडल फेज है, जो सेकेंड फेज है, ये इस फेज के लिए लड़ाई बहुत तेज होगी, इतल बीए स् हैं, मतदाता हैं, उनके भागे का फैसला करेंगे, आपको बता दे कि पश्विम बंगाल और असम दोनों जगह पर लगातार, आपको बताएं कि दूसरे चरण की वोटिंग शुरू हो चुकिये, सीधे चलेंगे, पश्विम बंगाल नंदी ग्राम जहां पर हमारी सहियों क आपने जाना लोगों का मूड मिटर की लोग क्या इशू लेकर आएं, किस तरीके से आज वोटिंग करेंगे, अपना मतदान करेंगे, आपसे ये भी जाना चाहेंगे कि इस बार का जो नंदी ग्राम का बैटल है, या नंदी ग्राम का जो संग्राम जिसे हम कहें, वो बहु जी, जैसे आपने कहा कि नंदी ग्राम का संग्राम ही यहाँ बंगाल का सबसे बड़ा बैटल है, ममता बैनर जी भी यहाँ पे नंदी ग्राम में मौजुद है, शुभेंदू ओधिकारी यहां के रेजिस्टर्ड वोटर है, थोड़े देर पहली ही हमने देखा उन्होंने यहाँ इस बोलिंग बूथ में आके उन्होंने वोट किया, पर यहाँ की जैनता है, यह नंदी ग्राम ब्लॉक वन है, यहाँ पे हम पता करते हैं लोगों का क्या मुद्धा में है, दादा आपना के जिगेश कुरते पारी, आपनार की में फैक्टर, आपनार की मोने को यह वोट दे बेन, आर आपनार की में आपनी जानते आपनादे 25 बस्तो जेता मोने आपनी वोट दिखुछें, ऍंधिगराम यह उन्नोयन रेके खी होगी, आपनी बोला जाए huk rich, आपनार की चान एखाने जदी नुन्दी ग्राम यह उन्नवान आपनी की एक्सपेक्च कोरें लीजर शर्ख शिरमा लाद कि पृनी तक होंगाने बुद व्हाइक शर्ड़ाद इांक रिज्य मढनी का बख भाथ कि अपस रखा जएगा जी तो जैसे इन्होंने भी कहा कि जो यहां के infrastructure है रस्ते के तरफ से अगर हम बात करें या बिजली के तरफ से अगर बात करें यहां पे power या infrastructure उतना अच्छा नहीं है यह एक high profile constituency बहुत दिनों से रहा है इनफाइट शुभिंद होधिकारी यहां के MLA 10 साल से थे TMC के तरफ से अफकॉस पर डिस्पाइट यहां पे उतना development नहीं हुआ है और यही चीज वोटर्स जो है नोंदी ग्राम के वो लोग इसको अपने दिमाग में रखे अभी यहां पे वोट देने आये हैं थोड़ा और आगे जाके अगर हम लोगों से थोड़ा और पूछे आपको यह ध्यान में हम रखते हैं कि यह जो पूरा इलाका है यह एक मतलब ज्यादा तर सपोर्टर्स यहां पर शुभेंद होधिकारी की हैं पर मेंली अगर हम देखे तो जहां लोगों की बात आती है उनके जो समस्य आए हैं उनके जो में में फैक्टर्स हैं जो वो चाहते हैं कि लोग के यहां पर जो भी जीत के आए वो ठीक करें तुम्हार ईए तुम्हार चाहिए जीटुक दूजोंने बौड़ाव जोए पीसफुल वोटिंग रहें आप वहीं चाहते हैं है ठीक है और एक किसी से भी बात करेंगे आप यहां चाहते हैं कि बहुत सरे वोटर यहां पर यह भी भोल रहें security यहाँ पे लगाई गई है around 22 companies of Central Forces यहाँ पे मौझूद हैं हर एक polling booth में अगर आप देखें हर एक polling booth में Central Forces के लोगों को लगाए गए है 355 polling booth सारे ही sensitive बताए जा रहे हैं और उनमें से 180 ऐसे polling booth हैं जो critical हैं तो ये भी कि एक चीज voters के दिमाग में हम देख सकते हैं वो बोल भी रहे हैं बाद भी कर रहे हैं इस बारे में कि उनके हिसाब से यहाँ पर एक सुरक्षित environment में voting हो वहीं चाहते हैं और हम और एक voters से भी बात करेंगे मैडम अपनी अगर बता पाए कि आप क्या चाहते हैं यहाँ पर नोंदी ग्राम में जो जीते वो क्या चेंज लाए क्या चेंज होना चाहिए नोंदी ग्राम में जोब अपर्चुनिटीज भी यहां के युवा लोगों को ज्यादा मिलना चाहिए यह भी हम इन जो हम लोगों से इतने दिनों से बात करें यहां पर यह भी हम देख रहें कि नौकरी का भी एक ऐसा important point है यहां पर बहुत सारे लोग हैं जो unemployed है और वो इस बारे में भी चाहते हैं कि जो भी यहां पर जीते ममताब energy हो या शुभिंद ओधिकारी हो दोनों ही अफकोस बहुत heavyweight candidates हैं और वो अगर उनके लिए कुछ कर सके तो यहां पर development अफकोस सरकों की हाल बहुत खराब है वो सुधारा जाए और नौकरी का भी job opportunities भी दिया जाए ऐसे ही हम आपको और भी ऐसे तस्वीर है और वोटर से बातचीत करेंगे अज पूरा दिन जानने के लिए कि नोंदी ग्राम जो सबसे बड़ा high profile constituency है Bengal का तो उसमें जो लोग आज वोट करने के लिए आए हैं वो किन किन मुद्दों में वोट कर रहे हैं जो बिलकुल तानिमा आप हमारे साथ बने रही है और लगातार जनता का जो mood meter वो जानने की कोशिश करेंगी जिस तरीके से हमने यहां पे जाना की कैसे जो भी है उन चीजें हैं जो आम जनता कुछ आई है इस विच आपको सुनाते हैं कि शुबेंद अधुकारी जो अपना वोट डाले हैं उनकी पहली प्रतिक्री आई है सबसे पहले वो सुन लेते हैं जीद मेरा तो नहीं बीजेपी पाटी का होगा विकास का होगा नरंद्र मोधी जी का होगा यह परिवर्तन का लाहर पुरा बंगाल में चल रहा है बंगाल की लोग आसली परिवर्तन के लिए और डबल इंजिन सरकार के लिए वेट कर रहा है 85% वोटिंग होना चाहिए कोई इंसिडेंट नहीं होना चाहिए कोई इंजोन नहीं होना चाहिए कोई बूद में रीपोल होना नहीं चाहिए और चलिए आपको बताते हैं कि दूसरे चरण के जो वोटिंग हो रही है आज सुबह से उसमें नंदी ग्राम जो सीट है नंदी ग्राम इतना एहम क्यों है आखिर इतना मैटर क्यों कर रहा है लोगों के लिए इसको आप से विस्तार से साज़ा करेंगी हमारी सही होगी गौरी सिंग जो इस वक्त हमारे साथ न्यूज रूम से लाइब जुनें जी गौरी सबसे पहले अगर नंदी ग्राम सीट की बात करें तो इतना एहम आखिर है क्यों है ये बताईए बिल्कुल जैसा की श्वेता बोल रही थी कि पश्चर मंगाल में आज 30 सीटों पर मदान हो रहा है मगर सभी की निगाहें केवल एक सीट पर बनी हुई है और वो है नंदी ग्राम की सीट जाहिर सी बात है इसलिए ये जो सीट है वो इतनी जादा एहम है क्योंकि खुद सू बेंदू अधिकारी और इसलिए ये जो पूरा का पूरा मुकाबला है वो बहुत ही जादा रोमान्चक बहुत ही जादा दिल्चस्प हो चुका है मगर नंदी ग्राम आखिर बंगाल की राजनीती के लिए इस चुनाप के लिए इतने एहम क्यों है ये अपने दर्शकों को बताते हैं थोड़े इतिहास के तथे बता देते हैं दरसल नंदी ग्राम लांड टीमसी के लांड आक्विजिशन मुवमेंट याने की जो जमीन अधिगरहन आंदोलन था उसका ये केंद्र था करीब 14 साल पहले की ये बात है जब जमीन अधिगरहन के खिलाफ नंदी ग्रा से ये आंदोलन इतना बड़ा हो चुका था कि 34 साल तक राजय में अपनी सरकार चलाने वाली लेफ्ट सरकार को सत्ता से हटना पड़ा था और 2011 में टीमसी भारी वोटों के साथ सत्ता में आ गई थी और ममता बानर जी मुख्य मंत्री बनकर भी उभरी थी आपको बताते हैं कि आखिर और आगे क्या हुआ इसी नंदी ग्राम संग्राम या फिर नंदी ग्राम का जो आंदोलन था उसमें ये जो स्लोगन है जिसका ममता बैनर जी आज तक इस्तमाल करती हैं वो स्लोगन पैदा हुआ और वो स्लोगन था मा माटी मानुष जिसका कि अभी तक ममता बैनर जो कि किसानों की समर्थन में हैं उनके जो हित हैं उनके लिए काम करती हैं उनके लिए लड़ती हैं और साथ ही आम आदमी के साथ जो उनका कनेक्ट है वो और भी जादा पुखता हो गया इस नंदीगराम आंदूलन के बाद साथी आगे बढ़ते हैं आपको बताते हैं कि मम्ता का जो कनेक्ट है नंदीगराम के लोगों के साथ वो बहुत ही जादा है कई बार हमने देखा इस चुनावी कैमपेन में भी मम्ता ये कहती हुई नजर आए कि नंदीगराम उनके घर जैसा है और नंदीगराम के जो लोग हैं वो उनके परिवार जैसे हैं और लगातार यही उनकी कोशिश रही कि ये जो इमोशनल कनेक्ट है उसको बार-बार सामने लाते रहे ताकि जो मदाता है वो याद रखे कि मम्ता का कितना गहरा नाता है नंदीगराम से तैसा आपको ये भी बता दें कि जो मम्ता के सामने खड़े हुए हैं वो हैं बीजेपी में शामिल अभी भी शामिल हुए नेता सुवेंदू अध़िकारी जो कि कभी मम्ता बैनर जी के बहुत ही खासम खास माने जाते थे मगर चुनाफ से कुछ महीने पहले ही उन्होंने अपनी पार्टी बदल दी और बीजेपी में शामिल हो गए मगर सुवेंदू अधिकारी भी एक तरीके से बहुत ही बड़े नेता है नंदी ग्राम को दरसल सुवेंदू का गड़ ही माना जाता था जब तक वो टीमसी में थे और जो सुवेंदू हैं उनकी भी भूमी का काफी जादा एहम थी नंदी ग्राम के जमीन अधिग्रहन आंदोलन के खिलाफ तो उनकी भी छवी कुछ इसी तरीके की बनी हुई है मगर अब ममता बैनर जी दूसरे खेमे में है और सुवेंदू अधिकारी दूसरे खेमे में है और आज मतदाता इस बात का फैसला करेंगे कि आखिर जीत किसकी होती है जी बिल्कुल गौरी आज ही जो मतदाता हैं वो ये निश्चित करेंगे कि वो किस खेमे में जा रहे हैं फिलाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए